neet 2021 पेपर का लेवल कैसा होए, बहुत ही लॉजिकली बात करेंगे इस वीडियो में, कोई भी लप्पा नहीं मारेंगे, कोई भी रैंडम गेस नहीं होगा। proof के साथ ये चीज़ हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि neet 2021 का कैसा लेवल आएगा, इजी आएगा या फिर टफ आएगा। Hi everyone, I am Nitesh Devnani. I have five years of teaching experience and मैंने हज़ारों बच्चों को मेंटर किया है उनकी JEE preparation as well as NEET preparation. तो चलिए यार इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। neet 2021 पेपर का लेवल प्रिडिक्ट करने से पहले हम लोगों को स्टूडेंट्स को समझना होगा। देखिए, स्टूडेंट्स को हम ब्रॉडली दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक यार ऐसी कैटेगरी है जो बहुत ही हाई क्वालिटी एजुकेशन अफोर्ड कर सकती है, 3 लाख रुपए फीस, 4 लाख रुपए फीस, 5 लाख रुपए फीस को पे कर सकती है। एक तो यार वो कैटेगरी है। दूसरी कैटेगरी वो है यार जो इतनी हाई क्वालिटी एजुकेशन अफोर्ड नहीं कर सकती, इतने यार लाखों रुपए खर्च नहीं कर सकते। देखिए, लेकिन जो भी आपका गवर्नमेंट एग्जाम होता है वो इस तरीके से बनाया जाता है कि दोनों के दोनों जो कैटेगरीज हैं यार अफोर्ड कर सकते हैं और यार जो अफोर्ड नहीं कर सकते, दोनों की दोनों कैटेगरीज उस पेपर को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाए, इस तरीके से पेपर बनाया जाता है। ठीक है, लेकिन एनटीए को ये क्रिटिसिज्म मिल रहा था। आप यार पहले के पेपर्स उठाओ, 2015 के, 2016 के, फिर इस तरीके से पेपर बनाए जाते थे कि केवल और केवल वो ही स्टूडेंट्स जो हाई क्वालिटी एजुकेशन अफोर्ड कर पा रहे हैं, सिर्फ वो ही उस पेपर को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाते थे। और यार ऐसे स्टूडेंट्स जो इतनी हाई क्वालिटी एजुकेशन अफोर्ड नहीं कर सकते, वो यार उस पेपर को उतने अच्छी तरीके से अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे थे। 2019 में मद्रास हाई कोर्ट ने भी यार एनटीए से पूछा था, ऐसे ही टाइप के पेपर्स क्यों बनाए जा रहे हैं जिसे यार एक ही सेक्शन ऑफ स्टूडेंट्स अटेम्प्ट कर सकता है और एक मेजर सेक्शन जो कि इतनी हाई फीस, इतनी हाई क्वालिटी एजुकेशन अफोर्ड नहीं कर सकते, वो यार बिल्कुल भी वो पेपर को अटेम्प्ट ही नहीं कर पा रहे। तो मद्रास हाई कोर्ट ने 2019 में एनटीए से पूछा था ये, और उसके बाद ये एक्सपेक्टेड था कि जो भी पेपर आएगा वो बहुत ही फंडामेंटल बेस्ड आएगा, और हुआ भी ऐसा ही। यस, neet 2020 का पेपर जो आया था काफ़ी आसान आया था, फंडामेंटल बेस्ड आया था। ऐसा पेपर था जिसको दोनों कैटेगरी के स्टूडेंट्स आराम से अटेम्प्ट कर सकते। तो देखिए, जो आगे के neet के पेपर्स होने वाले हैं, चाहे वो है 2021 हो या फिर 2022 हो, उन सभी पेपर का जो लेवल है आप neet 2020 जितना ही एक्सपेक्ट कर सकते।
बहुत ही फंडामेंटल बेस्ड होंगे पेपर्स, एनसीईआरटी बेस्ड होंगे, डायरेक्ट एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यार जो 2021 का पेपर आएगा neet का या फिर 2022 का आएगा, वो बहुत ही फंडामेंटल बेस्ड पेपर होगा। आप समझिए यार, आप दो तरीके के पेपर हो सकते हैं। एक पेपर होता है ब्रेथ वाइज पेपर, मतलब हर किसी पोर्शन से एक एक क्वेश्चन एटलीस्ट पूछा जाए, है ना, हर किसी चैप्टर से एक क्वेश्चन तो आए आए। इस ब्रेथ वाइज पेपर में हमें क्या करना पड़ता है, पूरा का पूरा सिलेबस कवर करना पड़ता है, ठीक है। दूसरी कैटेगरी ऑफ क्वेश्चन पेपर होती है डेप्थ वाइज क्वेश्चन पेपर। यार एक टॉपिक पकड़ लिया उससे बहुत टफ क्वेश्चन, बहुत डीप में यार क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है। तो देखो जो भी neet के आगे के पेपर्स होंगे वो ब्रेथ वाइज पेपर आएंगे, मतलब आप लोगों को पूरा सिलेबस करके जाना है, आप लोगों को मतलब किसी भी पोर्शन से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो जो भी आप आगे के पेपर्स आएंगे उनका लेवल क्या होगा, एनसीईआरटी बेस्ड होगा, फंडामेंटल पे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ब्रेथ वाइज पेपर होएगा, मतलब पूरा का पूरा सिलेबस कवर करना है यार हमें, और आ, कहीं से भी आपके क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक यार छोटा सा अपडेट, मैं learning tales पे high quality free education provide कर रहा हूँ, केमिस्ट्री के लेक्चर्स आ रहे हैं, आप लोग उसे neet की प्रिपरेशन, जेई की preparation as well as your class eleventh and twelfth की प्रिपरेशन ये बिल्कुल रेफर कर सकते हैं। Thank you very much, take care, bye bye.